स्वागत है आप सभी का MTV NEWS INDIA की एक नई वीडियो में। चलिए जानते हैं कैसा रहेगा देश भर के मौसम का हाल। वीडियो शुरू करने से पहले कमेंट सेक्शन में अपने जिले का नाम जरूर बताएं, जिससे कि हम आपको डेली अपडेट करा सकें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, पास आए बेल आइकॉन को भी जरूर दबाएं।
दिल्ली के मौसम ने ली करवट, एक दो दिन हवा, तेरह मई को बारिश और एक हफ्ते में भीषण गर्मी से राहत। आपको बता दें, बंगाल की खाड़ी में उठा चक्रवाती तूफान मोचा तेजी से आगे बढ़ रहा है। देश के तटीय इलाकों में इस तूफान का बड़ा असर दिखने की संभावना है। इस चक्रवाती तूफान के कारण कई इलाकों में आंधी तूफान के साथ भारी बारिश होने की आशंका जताई गई है। mausam vibhag का कहना है कि इस तूफान के कारण सत्तर से अस्सी किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चल सकती हैं। इस तूफान के मद्देनजर पश्चिम बंगाल में अलर्ट जारी किया गया है। ओडिशा में भी 18 तटीय और आसपास के जिलों में सतर्कता बरतने के निर्देश दिए गए हैं। mausam vibhag के मुताबिक मोचा तूफान का कई इलाकों में बड़ा असर दिखेगा। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश और ओडिशा में आने वाले दिनों में भारी बारिश होने की आशंका है। mausam vibhag के मुताबिक देश के कई अन्य इलाकों में भी आज बारिश होने के आसार हैं। उप हिमालय पश्चिम बंगाल, मध्य महाराष्ट्र, तटीय आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, रायलसीमा, तमिलनाडु, पुदुचेरी, कराईकल, केरल और कर्नाटक में भी बारिश होने की संभावना है। पूर्वोत्तर के राज्यों में भी झमाझम बारिश होने की चेतावनी दी गई है। दिल्ली एनसीआर में आज तेज आंधी का अलर्ट जारी किया गया है। महापात्र ने बताया कि इस सप्ताह के अंत में इस चक्रवात के बांग्लादेश, म्यांमार तटीय क्षेत्र की ओर बढ़ने की संभावना है। उन्होंने एक बयान में कहा कि शुरुआत में ये चक्रवात 11 मई तक और उत्तर पश्चिमी से पूर्व मध्य बंगाल की खाड़ी की ओर, उसके बाद फिर उत्तर पूर्व दिशा में बांग्लादेश, म्यांमार तटों की ओर अग्रसर हो सकता है। इन राज्यों में हुआ जारी अलर्ट। चक्रवाती तूफान मोचा को लेकर पश्चिम बंगाल के साथ ही ओडिशा में भी अलर्ट जारी किया गया है। दोनों राज्यों में किसी भी आपात स्थिति से निपटने के लिए प्रशासन और पुलिस को सतर्क रहने के निर्देश दिए गए हैं। इसके साथ ही एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीमों को भी पूरी तरह से अलर्ट पर रखा गया है। mausam vibhag ने अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में भारी बारिश की चेतावनी जारी कर दी गई है। इसके साथ ही बता दें कि राज्य के कई इलाकों में ताज़ा हिमपात के बाद ठंड काफी बढ़ गई है। कई इलाकों में पर्यटकों और खाना बदोश लोगों ने फंसे होने की खबर भी सामने आई है। राज्य के ऊंचाई वाले इलाकों में फंसे लोगों को प्रशासन और पुलिस की मदद से निकाला गया है। मंगलवार को भी राज्य का मौसम खराब रहने की आशंका है। इस दौरान बादल फटने और बिजली गिरने की भी घटना हो सकती है। skymet weather का पूर्वानुमान। skymet weather का पूर्वानुमान के मुताबिक जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में आज एक या दो स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश और बर्फबारी की संभावना है। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के पश्चिमी और दक्षिणी हिस्सों में मध्यम से भारी बारिश संभव है। धीरे धीरे ये पूरे अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में इसका असर दिखेगा और सभी इलाकों में भारी बारिश होने की आशंका। दक्षिण पूर्व बंगाल की खाड़ी और अंडमान सागर के समुद्र की स्थिति बहुत खराब और बहुत खराब रहेगी। काफी तेज गति से चलने वाली हवाओं के कारण समुद्र में ऊंची लहरें उठेंगी। आंतरिक तमिलनाडु, दक्षिण और तटीय कर्नाटक, केरल और मध्य महाराष्ट्र के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। ओडिशा, छत्तीसगढ़, दक्षिण छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, लक्षद्वीप, तेलंगाना, विदर्भ, मराठवाड़ा और आंध्र प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश संभव है। मिलते हैं इसी प्रकार के अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।